नमस्कार आप देख रहे हैं आईसेंट सैवन न्यूज मैं हूँ मजीत सिंग और लगातार अपनी ग्रामीन मुहिम के तहत हम पहुचे हैं आज नंगला आखु गाउं में और आपको बता दे जिस तरह से हमारे मुक्षमंत्री योगी जी ने सभी नव निर्वाचित ग्राम परदानों को आदेज दिये हैं कि वो अपने गाउं में कोरोना की जो तीसी लहर की आशंग का जताई जारी है उससे बचने के लिए तमाम इंतजाम वो जो रखे हैं लगातार सेनिटाइज कराएं गाउं के अंदर मास्क बाटे जाएं लोगों को और आपको बता दे साफ स चलते आजम पहुचे हैं नंगलाकु गाउं में और यहां से नव निर्वाचित प्रदान जो बने हैं निरज त्यागी जी मेरे साथ हैं हम त्यागी से जानेंगे किस तरह से यहां पर कितनी बार सेनिटाइज हुआ है लोगों को मास्क मिले हैं और यहां पर सफाय की वरस् सब्सक्राइब गुद्वार को अशनिटाइज करते हैं हर बुदुवार तो हर सनिवार संडेया तो सनिवार साम या संडेय फोगिंग करते हैं है यह बहुत मास्क बाटे हैं हब जब मटने मास्क कम अगर किया उन्हें बेते रहें तो प्रइसानी नहीं है एक हमने अपना प्राइबट सफाई कर्मी रख रखा एक गोर्मेंट की तरफ से हैं हाँ दोनों जो है बड़ी हत्रीके सब्सक्राइब कुड़ा क्लेक्शन करा रहे हैं तुम मैं अभी आठ दस परिवार हैं जो अभी थोड़ी दिक्कत कर रहे हैं बाकी नहीं तो सभी गाम में पूरा से योग है हाँ अभी हमारा एक तो खेल का मैदान है और एक जो है कपरिस्तान वे उनमें थोड़ी दिक्कत है तो सब मलाइक तो लोगों तोड़ रखे हैं और जो है कुछ उन पर अवैद भी कपजे हैं तो उसमें जो है अभी फिलाल जो हमारी कार्य योजना है प्राइटी प्राइटी पर अभी हमने रखे हैं एक जो हमारे में रोड है इस पर पोधार ओपन और लाइटिंग की रुस्ता जिससे जो है अध्य क्लमेटर दूर हमारे गाहों का जो बसी स्टॉप है तो वससे जो रात को भी आदमिया हुए तो आराम से अपने कर सुरक्सित पोच जा गया है यानि प अब यहां पर अच्छा रहा कि यहां पर दूसी लहर में कोई भी यहां पर किसी तरह से को जादे केजिस नहीं मिले विल्कुल नौर्मल रहा मामला और आपको बता दे यहां पर अब जो प्रधान जी की सोचे स्टेडियम की है और लाइटिंग यहां पर गावं में लगान अब गामवालों को महाशिवरात्री के हार्दिक सुब कामना देता हूं धन्यवाद